साथियों, बीएड में एडमिशन के लिए फर्स्ट काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है और फर्स्ट काउंसलिंग के लिए जो रजिस्ट्रेशन का डेट था वह बीस जुलाई था, जो अब ख़त्म हो चुका है। तो 20 जुलाई तक कुल कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है और इस पर कितना कंपटीशन आपका होने वाला है, कितने छात्रों के बीच में आपका एडमिशन होने वाला है, इन सभी के ऊपर हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं। और साथ ही आपको बता दें कि आपका जो फर्स्ट कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट है वह पच्चीस जुलाई को आने वाला है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस वीडियो के माध्यम से आपको हर एक जानकारी हम देने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यह आज का न्यूज़ है कि एडमिशन काउंसलिंग में भाग लेने को लेकर पंजीकरण की जो तिथि हो गई वो अब पूरी तरीके से समाप्त हो गई। यानी कि अब जो आप रजिस्ट्रेशन करने की सोच भी नहीं सकते हैं, यानी कि जितने छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है अब केवल उन्हीं छात्रों का यहाँ पे एडमिशन होने का इस पर चांसेस है और जिन्होंने नहीं रजिस्ट्रेशन किया है अब इस वर्ष उनका एडमिशन नहीं होने वाला है, ध्यान रखिएगा। तो बीएड में नामांकन के लिए पच्चीस को जारी होगी कॉलेज अलॉटमेंट की सूची, यानी कि पहले अगर हम मेरिट लिस्ट की बात करें तो वह मेरिट लिस्ट आपका आएगा कब, पच्चीस जुलाई को आपका मेरिट लिस्ट आने वाला है। और किस यूनिवर्सिटी में कितना सीटें हैं आप यहाँ से देख सकते हैं कि आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी के अंदर यानी जो पटना में है वहाँ पे तैंतीस सौ सीटें हैं। कुल कॉलेज की संख्या की बात करें तो वहाँ पे तैंतीस है। वहीं बी एन मंडल मधेपुरा की बात करें तो उसके अंदर बारह यूनिवर्सिटी है और देखेंगे तो बारह सौ पचास यहाँ पे कॉलेज सीटों की संख्या है। बारह यूनिवर्सिटी नहीं, माफ़ कीजिएगा, बारह कॉलेज है इसके अंदर। बिहार यूनिवर्सिटी के अंदर देखिएगा तो यहाँ पे संतावन कॉलेज है। ऐसे ही पूरा डिटेल्स आप यहाँ से एक एक करके देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि अभी तक कुल कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है तो उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, प्रदेश के चौदह विश्वविद्यालयों के तीन सौ बयालीस बी एड कॉलेजों में नामांकन को लेकर सी टी पास अभ्यर्थियों की काउंसलिंग में भाग लेने के लिए पंजीकरण की तिथि शनिवार की रात बारह बजे समाप्त हो गई, यानी कि कल देर रात, यानी कि यह अब प्रोसेस जो है खत्म हो गया है। उम्मीद जताई जा रही कि पंजीकृत छात्रों की संख्या इस वर्ष एक लाख दस हज़ार को पार कर जाएगी, यानी कि इस बार एक लाख दस हज़ार छात्रों ने क्या किया है, रजिस्ट्रेशन किया है। और यह उम्मीद जताई जा रही है कि देखिए, खबर लिखे जाने तक, जब खबर लिखा जा रहा था उस समय एक लाख आठ हज़ार छः सौ चौंतीस छात्र छात्रा द्वारा पंजीकरण करा लिए जाने की जानकारी कार्यालय से मिल चुकी थी। यानी कि बात करें तो एक लाख दस हज़ार अप्रॉक्स आपका रजिस्ट्रेशन जो है हुआ है। अब आपके पास सीटों की संख्या कितनी है, तो सीटों की संख्या की बात करें तो सैंतीस हज़ार चार सौ सीटें हैं। कितना है, सैंतीस हज़ार चार सौ सीटें हैं। और इसके अकॉर्डिंग देखेंगे तो एक लाख दस हज़ार छात्रों ने क्या किया है, रजिस्ट्रेशन किया है। पास की संख्या अधिक था, पास आपका बहुत अधिक था। आप देखेंगे तो एक लाख अस्सी हज़ार छात्र छात्रा पास हुए थे, लेकिन अब काउंसलिंग में भाग कितने लिए हैं तो एक लाख दस हज़ार ही स्टूडेंट यहाँ पे भाग लिए हैं। अब जो भी मेरिट लिस्ट निकल के आएगा या जो भी कंपटीशन आपका होगा वह एक लाख दस हज़ार के अंदर ही आपका होने वाला है, ध्यान रखिएगा। तो सैंतीस हज़ार सीटें हैं और एक लाख दस हज़ार आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, टोटल आप अभ्यर्थी ने रजिस्ट्रेशन किया है, यानी कि एक सीट के लिए तीन अभ्यर्थी है। आगे भी ये प्रोसेस छटेगी और जो भी बीएड में एडमिशन लेना चाहते हैं उन सबका एडमिशन होगा, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिनका कम नंबर है उनको जब हम आपके प्रोसेस बताते जाएंगे और हमने पहले जो बताया है आप उसको फॉलो करते रहिएगा, आपका भी एडमिशन होगा।
आपके भी एडमिशन में कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे हमने आपको बताया है, अगर आप वैसे किए होंगे और आगे भी करते रहेंगे तो कम नंबर भी है तो आपका एडमिशन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। इस पर अगर बात करें तो अधिकतम देखें, औसतन देखें तो तीन छात्र क्या होंगे, एक सीट के लिए दावेदार होंगे। ऐसे में यहाँ पे लिखा जा रहा है कि मेगा अंक का कटअप बढ़ना निश्चित है, यानी कि कटअप बढ़ सकता है। और ये चीज़ें जो है आप सभी को गुमराह करने के लिए किया जाता है। देखिए हो तो होगा क्या, मैं आपको बता दूँ थोड़ी सी बातें। जब पच्चीस को आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगा तो उस समय क्या होता है, सैंतीस हज़ार जो सीटें हैं उसमें से फिफ्टी परसेंट सीटें पर ही आएगा, करीब आपका बीस हज़ार के आसपास या अठारह हज़ार के आसपास आपका रिजल्ट आएगा। ध्यान रखिएगा, अठारह हज़ार के आसपास रिजल्ट आएगा, या हो सके कि और कुछ कम आए। और उसमें होता क्या है कि आपको बता दिया जाएगा कि जितना हुआ अधिक से अधिक एडमिशन हो गया। अब छात्र हो जाते हैं परेशान, एल एन का काम क्या है, छात्रों को परेशान करना, यानी कि कहीं ना कहीं दिखाएंगे कि छात्रों का रुझान काफ़ी है और बहुत जल्दी जल्दी एडमिशन हो रहा है, तो बाकी जो छात्र हैं जल्दी जल्दी एडमिशन कराएं, नहीं तो सीट फुल हो जाएगी। यह क्यों होता है? क्योंकि उनका प्लान होता है सीटों को फुल करने का, इसलिए वे अलग अलग के तरीके अपनाएंगे यहाँ पे ताकि सीटों की संख्या उनकी फुल हो। यानी कि उनको जिम्मेदारी जो दी गई है वहाँ से भी दबाव होता है कि जो भी कॉलेज में सीटें हैं सभी सीटें फुल होनी चाहिए। तो इसलिए क्योंकि एक सीट का आप जानते हैं कि बिहार में प्राइवेट कॉलेज में एक लाख पचास हज़ार है, तो इसलिए अगर एक सीट भी खाली रहता है तो एक लाख पचास हज़ार का नुकसान होगा। इसलिए वे लोग चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी सीटों को भरे और इसके लिए जो स्टूडेंट है उनके ऊपर मतलब क्या है, उनको मानसिक रूप से टॉर्चर किया जाता है। कहा जाएगा कि कट ऑफ हाई हो गया, सीटें नहीं हैं, इतना नंबर लाने के बाद भी उसका एडमिशन नहीं हुआ। और इसी वजह से क्या करेगा छात्र जिसका फर्स्ट में नहीं होगा, जिसका होगा ना फर्स्ट में, जल्दी से जाके एडमिशन करा लेगा। ठीक है, कराना भी चाहिए, अगर आपको मनपसंद कॉलेज मिल रहा है, अगर आपका मन है तो करा सकते हैं। और इसी जल्दबाजी के कारण क्या होता है कि छात्र के जल्दबाजी का फ़ायदा जो है यूनिवर्सिटी उठाता है, और एक बार जब पैसा दे देते हैं तो फिर आपका पैसा रिफंड नहीं होता है। तो आपको हड़बड़ाना नहीं है, हम आगे की हर एक प्रोसेस आपको बताएंगे। ऐसा नहीं है कि आपका मतलब मेरिट लिस्ट आ जाएगा तो एडमिशन नहीं होगा, वो आपके ऊपर मानसिक दबाव बनाया जाता है कि आप जल्दी से जल्दी एडमिशन ले लीजिए। ठीक है, प्रोसेस भी होता है, तो उसमें आपको हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। हम आपको चीज़ें आगे बताएंगे, एक एक चीज़ें आपको बताएंगे, वैसे आप प्रोसेस को पूरा कीजिएगा। अगर कम नंबर भी है आपका तो आपका एडमिशन हो जाएगा। यहाँ पे आपको यहीं से जो है क्या किया जा रहा है, मतलब मानसिक रूप से प्रताड़ित करने की कोशिश की जा रही है कि कट ऑफ बढ़ सकता है। ऐसा कुछ नहीं। देखिए एक लाख जो दस हज़ार स्टूडेंट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किए हैं ना, इसमें बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो कि सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के लिए गए हैं। यानी कि हम बता दें यहाँ पे बीस से पच्चीस ऐसे छात्र होंगे जो कि सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के लिए गए हैं। उनका नंबर या तो एक आध दो नंबर है गवर्नमेंट कॉलेज से आसपास होगा या अस्सी से ऊपर होगा, तो ये सब उसके लिए रजिस्ट्रेशन किए हैं। उनको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा तो वे एडमिशन उसमें नहीं लेंगे, सीटें खाली रहेगी। अब बताइए कि जो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए गया हुआ है वो डेढ़ लाख नहीं दे सकता है तभी तो गया हुआ है। और अगर जिसको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा कहेगा कि हम नेक्स्ट टाइम ले लेंगे, बट इस बार नहीं लेंगे, यही होता है। तो इसमें से बहुत सारी सीटें तो आपकी ऐसे ही खाली की खाली रह जाएगी। तो इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है कि एक लाख दस हज़ार संख्या बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। अंत तक आते आते सबका एडमिशन हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा जो बीएड करने वाले हैं, जो जेन्युइन स्टूडेंट है। एक लाख दस हज़ार सिर्फ आंकड़ा देखने से नहीं होता है, ठीक है, सबका एडमिशन होगा, प्रोसेस होती है, जितना भीड़ दिखता है उतना है नहीं। बाकी लोग गवर्नमेंट कॉलेज के लिए जा रहे हैं, कुछ लोग कंस्टिट्यूएंट कॉलेज के लिए जाएंगे कि भाई हमको कंस्टिट्यूएंट कॉलेज मिलेगा तो ही करेंगे। कुछ लोग जो है अच्छे प्राइवेट कॉलेज के लिए जाएंगे, उनको अच्छा प्राइवेट कॉलेज नहीं मिलेगा, वे एडमिशन नहीं लेंगे। कुछ लोग घर घर के नज़दीक एडमिशन लेने के लिए मतलब कॉलेज को चॉइस करेंगे, अगर घर के नज़दीक उनको नहीं मिलेगा तो नहीं एडमिशन लेंगे। ऐसे प्रोसेस छटती जाएगी और लास्ट में वही होगा कि भाई सबका लगभग लगभग एडमिशन हो जाएगा जो पढ़ने वाले हैं और जो एडमिशन लेना चाहते हैं। तो इसलिए आप परेशान बिल्कुल ना हो, आपको आने दीजिए। 25 जुलाई को जो आपका कॉलेज अलॉटमेंट आएगा उस दिन का इंतजार कीजिए, फिर आगे की प्रोसेस हम आपको बताते चलेंगे। आप व्हाट्सएप ग्रुप में और टेलीग्राम चैनल में जुड़े रहिए ताकि कोई भी अपडेट आपकी मिस ना हो। उसके बाद जो दूसरी सूची आएगी वो 13 अगस्त को आएगी, तो आगे की भी प्रोसेस हम आपको देते रहेंगे। तो यही छोटी सी अपडेट थी और हमारा काम है आगे से ही आपको सावधान करना कि आप ये गलती ना करें। तो आगे जो गलतियाँ होने वाली हैं उस पर आप थोड़ा सा पहले से ही उसकी जानकारी रखें ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो 1,10,000 आंकड़ा देख के आपको घर बनाने की जरूरत नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। कटअप क्या जाएगा इसके ऊपर हम आपको वीडियो दे देंगे, उसको आप देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।